स्टूडेंट्स, आज हम देखते हैं plant community की स्टडी कैसे करते हैं। पहले एक वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि plant community पादप समुदाय क्या होता है। वहाँ हमने देखा था कि किसी भी क्षेत्र में हम ये नहीं कह सकते सिर्फ वहाँ पे एक ही प्रकार के प्लांट्स होते हैं, क्योंकि हर क्षेत्र में किसी अलग-अलग टाइप की जातियाँ पाई जाती हैं। तो अगर किसी क्षेत्र में एक ही प्लांट की स्पीसीज हैं तो उनको वहाँ की क्या कहते हैं हम, उस जाति की जनसंख्या पॉपुलेशन कहते हैं। लेकिन एक पादप समुदाय में सिर्फ एक ही प्रकार की पादप जातियाँ नहीं होती, वहाँ पे भिन्न-भिन्न प्रकार की पादप जातियाँ होती हैं और वो एक दूसरे को सहयोग करती हैं। तो ये तो है पादप समुदाय। अब इस पादप समुदाय की स्टडी कैसे करते हैं, तो किसी भी स्थान पर उपस्थित विभिन्न प्रकार के पादपों की, मतलब पादप समुदाय की जानकारी है वो पादप समुदाय का मूल्यांकन करके की जा सकती है। और इस पादप समुदाय का मूल्यांकन करके करने के लिए हमें दो प्रकार की विधियों का यूज करना पड़ता है। मतलब इन दो विधियों का यूज करके हम किसी भी plant community की स्टडी कर सकते हैं। तो इनमें से पहली विधि है गुणात्मक स्वरूप या पादप समुदाय का गुणात्मक स्वरूप ज्ञात करना, मीन्स क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स पढ़ते हैं इसमें। दूसरा है संख्यात्मक आंकड़े या पादप समुदाय के बारे में संख्यात्मक आंकड़े ज्ञात करना, मीन्स क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स देखेंगे। तो पादप समुदाय की स्टडी के लिए दो टाइप के कैरेक्टर्स देखते हैं, पहले क्वालिटेटिव और दूसरे क्वांटिटेटिव। तो क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स के लिए पादप समुदाय की जो वनस्पति है उसके गुणात्मक अध्ययन के लिए कौन-कौन से गुणों का हम अध्ययन करते हैं वो देखते हैं। पहला है पौधों की जातियों का उल्लेख, कि किसी भी पादप समुदाय में किस किस प्रकार की कौन-कौन सी जातियाँ हैं उनकी हम एक लिस्ट बना लेते हैं। किसी भी अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त लैंग्वेज में एक लिस्ट बनाते हैं कि इस समुदाय में ये ये जातियाँ पाई जा रही हैं। क्योंकि ये समस्त जातियों की सूची है वो वहाँ पे पर्यावरणीय गुणों के बारे में सूचना देती है कि यहाँ पे कौन-कौन से गुण होते हैं। इसलिए सबसे पहले क्वांटि क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स की स्टडी के लिए हम क्या देखते हैं, वहाँ की जातियों की एक लिस्ट बना लेते हैं। दूसरा है स्ट्रेटिफिकेशन या उदग्र स्तर विन्यास।
तो हम देखते हैं कि चाहे भूस्तर पे देखें या जल के अंदर जो भी पौधे पाए जाते हैं वो प्रकाश और खाद्य प्राप्ति के लिए क्या करते हैं, उस उनके अनुकूलन होने के लिए अपने अंगों में या फिर अपने पूरे शरीर में ही कुछ इस प्रकार के अनुकूलन वो प्राप्त कर लेते हैं कि या तो वो प्रकाश को प्राप्त करने के लिए या भोजन के लिए क्या करते हैं, पूरा का पूरा वहाँ का स्थान है वो घेर लेते हैं जहाँ से उनको अच्छे से प्रकाश मिल सके और दूसरे वातावरण का भी पूरा का पूरा उनको लाभ मिल सकते हैं। तो ऐसी क्रियाओं के फलस्वरूप कहीं कहीं पौधे कई स्तर से एक दूसरे के ऊपर भी फैले हुए हो सकते हैं। तो इस प्रकार के वितरण का फायदा ये होता है कि एक कम स्थान में बहुत सारे पौधे रह सकते हैं और साथ ही अंतर्जातीय प्रतियोगिता के प्रभाव को भी बहुत हद तक कम किया जा सकता है। जैसे जंगलों में हम देखते हैं कि ऊँचे वृक्ष होते हैं लंबे लंबे, उनके नीचे कुछ शाख, हब, प्रतान वगैरह भी होते हैं। तो ये बहुत सारे जो अलग अलग स्ट्रेटिफिकेशन हो गया है, लंबे हैं, उसके बाद इनसे छोटे इनके ये प्लांट्स हैं, इनको सबसे ज़्यादा लाइट की ज़रूरत होती है तो ये ऊपर हैं, इनके नीचे वाले हैं वो तो इनकी छाया में रहते हैं, इनको उसके बाद इन, ये इनकी छाया में रहते हैं। तो ये एक स्ट्रेटिफिकेशन या स्तर बन जाते हैं इनके अलग अलग और इन इन्हीं के अकॉर्डिंग ये अनुकूलित होते हैं। इस प्रकार से इनकी लीव्स हैं वो भी उसी प्रकार से अनुकूलित होती हैं। तो ये हो गया इनका स्ट्रेटिफिकेशन। तो हमने दो पढ़े, एक पहले वहाँ की जितनी भी स्पीसीज है उनकी सूची बना लेते हैं। दूसरा स्ट्रेटिफिकेशन हम देखते हैं किस प्रकार का वहाँ पे उद्गर स्तर विन्यास है। तीसरा हम देखते हैं वहाँ की फिनोलॉजी। फिनोलॉजी क्या होती है कि किसी भी स्थान पे पाए जाने वाले पादप समुदाय की सभी जातियों के पादपों की विभिन्न क्रियाओं, कौन कौन सी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। किसी भी स्थान पे जो भी पादप समुदाय के जो पौधे हैं उनकी सारी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। कौन कौन सी क्रियाएं, जैसे सबसे पहले उनका जर्मिनेशन कैसे हो रहा है, उनकी ग्रोथ रेट क्या है, उनका जो पुष्पन काल है वो क्या है क्या है, फ्रूट और बीजों का डेवलपमेंट किस तरीके से हो रहा है, कब हो रहा है, बीजों का वितरण कैसे होता है, पत्तियों का झड़ना, इन सभी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। इसे हम कहते हैं फिनोलॉजी। तो किसी भी स्थान की वनस्पति उनकी क्रियाएँ वहाँ के टेम्परेचर, वायु, जल उपलब्धता एवं सूर्य के प्रकाश से प्रभावित होती है। तो इन सभी क्रियाओं का प्रभाव वहाँ के जंतु समुदाय पे भी पड़ता है। अतः फिनोलॉजी की स्टडी भी plant community की स्टडी के लिए जरूरी है। चौथा है पौधों की जीवन शक्ति या वाइटेलिटी।
तो एक जाति तथा एक अवस्था के सभी पौधे हैं वो एक समान नहीं उगते, क्योंकि किसी भी plant community में कुछ पौधे होते हैं वो बहुत स्वस्थ और मजबूत होते हैं, जबकि कुछ होते हैं वो बहुत कमज़ोर होते हैं। तो ये किस पे डिपेंड करता है? स्टार्टिंग में जो जर्मिनेशन होता है उस समय अगर बीज का अंकुरण हो रहा है तो शुरुआत में ही अगर अच्छे से उसको वातावरण, पूरा उचित वातावरण प्राप्त हो रहा है, अच्छे से लाइट मिल रही है, अच्छे से सारे भोज्य पदार्थ मिल रहे हैं, हर चीज़ मिल रही है या कहीं उचित वातावरण मिल रहा है, तब तो वो क्या होंगे, मजबूत और स्वस्थ होंगे। लेकिन शुरू में ही उनको जर्मिनेशन के समय ही उचित वातावरण नहीं मिलता है, अनुकूल परिस्थितियाँ नहीं मिलती है, तो वो क्या होते हैं, कमज़ोर होते हैं। तो मजबूत पौधे होते हैं वो पाले, सूखा, रोग आदि के से क्या कर सकते हैं, मुकाबला कर सकते हैं और ये लास्ट में भी स्वस्थ बीज बनाते हैं। जबकि जो कमज़ोर होते हैं वो या तो बीज में ही मर जाते हैं या फिर उनके बीज भी बहुत कम संख्या में बनते हैं। तो पौधों की जीवन शक्ति या वाइटेलिटी का अध्ययन हम पौधे की ऊंचाई से नापते हैं कि ऊंचाई अच्छी है मतलब वो स्वस्थ है, जड़ों की लंबाई कैसी है, पत्तियों का क्षेत्रफल कैसा है, पत्तियों की संख्या कितनी है, इन लीव्स में उपस्थित वर्ण कैसे हैं, फूल, फल, बीजों की संख्या, भार, पौधों का शुष्क भार, इन सब गुणों पर के आधार पर इनको हम नापते हैं कि पौधा है उसकी वाइटेलिटी या जीवन शक्ति कैसी है। पांचवा है जीवन स्वरूप या लाइफ फॉर्म्स। राउंकेर ने 1934 में पौधों को उनके लाइफ फॉर्म्स के आधार पर क्लासिफाई किया था। राउंकेर के अनुसार पौधों के वंश को चलाने में उन पर उपस्थित जननक्षम अंगों, जिन्हें पेरेनेटिंग बॉडीज कहते हैं, उनकी अहम भूमिका होती है। तो इसके आधार पर उन्होंने पांच टाइप के प्लांट्स हैं वो क्लासिफाई किए। पहले होते हैं फेनेरोफाइट, दूसरे कीमोफाइट, तीसरे हेमिक्रिप्टोफाइट, चौथे क्रिप्टोफाइट और पांचवे थीरोफाइट। सबसे पहला है फेनेरोफाइट। फेनेरोफाइट प्लांट्स कौन से होते हैं? ये प्लांट्स होते हैं वो भूमि से ऊपर होते हैं, ये इनके ब्रांचेज हैं, ये बड्स हैं। और जो पेरेनेटिंग बॉडी या लाइफ होम जीव स्वरूप हैं वो कहाँ होते हैं? इनकी ब्रांचेज के शीर्ष पे यहाँ पाए जाते हैं। लाइफ होम मतलब इनसे आगे लाइफ बनेगी, वो इनके यहाँ मतलब यहाँ पे फूल बने हैं और ये फूल हैं वो आगे चल के फल फल और बीज में बदलेंगे। तो इनकी लाइफ होम बीज हैं वो क्या है, यहाँ जो धरातल से काफ़ी ऊपर हैं फेनेरोफाइट्स में। कीमोफाइट्स में होते तो धरातल से थोड़ा ऊपर ही हैं यहाँ इनकी लाइफ फॉर्म्स, लेकिन ये ये वाले फिनरोफाइट्स होते हैं वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ज़्यादा होते हैं जब ठंडे प्रदेशों में कम होते हैं, जबकि ये वाले होते हैं वो ठंडे प्रदेशों में होते हैं केमोफाइट्स। और इनकी जो पेरिनेटिंग बॉडीज हैं वो धरातल के से थोड़ा ऊपर होती हैं, लेकिन ये अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं तब या तो स्नो से ढकी होती हैं, बर्फ़ से ढक जाती हैं, या फिर जो पुरानी पत्तियाँ होती हैं ये थोड़ी यहाँ नीचे आ जाती हैं और पुरानी पत्तियाँ जो गिर जाती हैं उनसे ढकी हुई होती हैं कीमोफाइट्स। तीसरा है हेमिक्रिप्टोफाइट्स। हेमिक्रिप्टोफाइट्स की जो लाइफ फॉर्म्स होती हैं वो बिल्कुल धरातल पे होती हैं। जैसे ये धरातल है, यहाँ प्लांट है ये, और ये बर्ड्स वगैरह बिल्कुल यहाँ पे होते हैं, धरातल के जस्ट ऊपर होते हैं। ये रनर्स होते हैं प्लांट, ज़्यादातर रेंगने वाले प्लांट्स होते हैं और इनके जो लाइफ फॉर्म्स होते हैं वो बिल्कुल क्या होते हैं, धरातल पे टच रहते हैं। और ये भी अनफेवरेबल कंडीशन में इनकी लाइफ फॉर्म्स हैं वो पुरानी लीव्स वगैरह से ढकी हुई होती हैं। पाँच चौथा है क्रिप्टोफाइट्स। क्रिप्टोफाइट्स होती हैं, इनकी पेरिनेटिंग बॉडी है वो बिल्कुल धरातल से नीचे होती हैं, यहाँ पे होती हैं, नीचे की ओर होती हैं, बिल्कुल धरातल के नीचे, भूमि के अंदर होती हैं। लास्ट है थीरोफाइट्स। थीरोफाइट्स वे प्लांट होते हैं, ये बहुत कम समय के लिए उगते हैं। शुरू में ये बीज होते हैं, फिर ये जर्मिनेट होके होके और थोड़े समय के लिए रहते हैं अनुकूल परिस्थितियों में, और कुछ महीनों में ही ये वापस से सीड बना के और जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन आती है वो सीड फॉर्म में आ जाती है, इनकी लाइफ फॉर्म। तो ये ज़्यादातर बीज के रूप में होते हैं, अनफेवरेबल कंडीशन में कहीं इनका एम्ब्रियो है वो बीज में रहता है अनफेवरेबल कंडीशंस में। तो ये राउंकेर ने पांच फॉर्म, पांच भागों में प्लांट्स को बांटा है। तो पारिस्थितिकी के दृष्टिकोण से इस प्रकार के वर्गीकरण का बहुत महत्व है, क्योंकि पौधों का जीव स्वरूप उस स्थान के वातावरण का द्योतक है। किसी भी स्थान की वनस्पति में इस पांच वर्गों में से कोई एक वर्ग के पौधे जरूर अधिक मात्रा में होते हैं और इसी वर्ग के आधार पर वहाँ की वनस्पति एवं वहाँ के वातावरण का ज्ञान होता है। तो इसका अध्ययन भी जरूरी है लाइफ फॉर्म्स का। छठा है सामाजिकता या सोशिएबिलिटी। तो कुछ जाति के पौधे हैं वो बहुत पास पास में और बहुत अच्छी तरह से उगते हैं, उन्हें हम कहते हैं ये घनी आबादी होती है उनकी। इसके अलावा देखा जाए तो कुछ पौधे पौधे ऐसे होते हैं जो पास पास उगने पर या तो बहुत कमज़ोर होते हैं या फिर इनमें इतनी प्रतिस्पर्धा हो जाती है कि वो मर जाते हैं, अतः ये घनी आबादी नहीं बना सकते।
तो ब्राउन ब्लेफे के अनुसार अधिक सामाजिकता केवल उन्हीं पौधों में पाई जाती है जिनमें या तो बीज अधिक मात्रा में बनते हों या बीज एवं फल भली प्रकार से उनका वितरण होता हो, बीजों का अंकुरण अधिक मात्रा में होता हो, उनके पौधों में कंपटीशन क्षमता अधिक होती हो और पौधों पर संक्रामक रोगों का न्यूनतम प्रभाव पड़ता हो। तो ऐसे पौधे होते हैं वो सोशेबिलिटी ज़्यादा शो करते हैं, अर्थात घनी आबादी बनाते हैं। तो ये तो हमारे हुए क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स। क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स कौन कौन से पढ़े हमने? एक तो कौन कौन सी स्पीसीज है वहाँ की, उनकी सूची बनाना। दूसरी वहाँ स्ट्रेटिफिकेशन कैसा है। तीसरा वहाँ की फिनोलॉजी देखते हैं कि पादपों की जो क्रियाएँ हैं, अंकुरण वगैरह, उन सब का अध्ययन करते हैं। चौथा पौधों की जीवन शक्ति कैसी होती है। पांचवें वहाँ के लाइफ फॉर्म कैसी होती है उन प्लांट्स की, और छठा इनकी सोशेबिलिटी। तो ये हो गए हमारे क्वांटी क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स। अब हम देखते हैं क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स। तो समुदाय के अध्ययन हेतु संख्यात्मक आंकड़े ज्ञात करना आवश्यक होता है, क्योंकि स्पर्धा एवं सांप्रदायिकता दोनों ही पौधे की संख्या पर आधारित है। कुछ संख्यात्मक गुण ये हैं, हम यहाँ पढ़ते हैं क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स, जिसमें से हम पढ़ेंगे फ्रीक्वेंसी, दूसरा हम देखेंगे उसकी डेंसिटी, तीसरा देखेंगे कवर, चौथा अबंडेंस। तो ये चार कैरेक्टर्स हम क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स देखते हैं। पहला फ्रीक्वेंसी। तो किसी भी स्थान पर सभी जाति के पौधों का वितरण है वो समान नहीं होता है। कुछ है वो छिटक के चारों तरफ पाए जाते हैं और कुछ होते हैं, कुछ कुछ जाति के पौधे वो छोटे छोटे समुदाय में वितरित होते हैं। तो पौधों का वितरण उनके प्रजनन, बीज की बनावट एवं वातावरण के अनुकूलता का प्रतीक है। तो ये जो फ्रीक्वेंसी निकालने का फॉर्मूला होता है ये क्या होता है, हम इसके लिए पहले क्वाड्रेट लेते हैं। क्वाड्रेट क्या ले, कैसे होते हैं, जैसे ये समान लंबाई के भुजाओं वाले किसी भी शेप के हो सकते हैं। तो समान लंबाई के भुजाओं वाले ये क्या है, ये क्वाड्रेट है। ऐसा एक लकड़ी का बना सकते हैं हम इस शेप का, उसे हम कहेंगे क्वाड्रेट। अब कोई भी एरिया है वहाँ की हमें फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो इस क्वाड्रेट को हम ले जा करके एक, एक जग, किसी भी क्षेत्र में, किसी भी जगह रख देंगे उस एरिया में। इसमें जो भी उस, जिस भी जाति की हम फ्रीक्वेंसी देख रहे हैं वो देखेंगे कि इसमें कितनी संख्या आई है। जैसे मान लिया इसमें उस स्पीसीज के पौधे आए हैं, इसको उठा के हम दूसरी जगह रखेंगे। यहाँ पे माना कि हम जिस स्पीसीज की फ्रीक्वेंसी देख रहे हैं उसका एक भी प्लांट नहीं आया। तीसरी जगह देखा, वहाँ पे इसके फिर से क्या है, स्पीसीज आई हैं। तो अब इसकी फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे, क्वाड्रेटों की कुल संख्या जिनमें वह स्पीसीज पाई जाती है। जैसे हमने तीन ही जगह रखे तो हमने कहा इन दो जगह तो स्पीसीज पाई गई तो दो बटे टोटल क्वाड्रेट कितने देखे थे हमने? एक, दो, तीन, जिनमें से दो जगह, इन दो में तो क्या था? फ्रीक्वेंसी पाई गई, जबकि इसमें नहीं तो टोटल। तो दो में पाई गई बटे टोटल हमने कितने देखे थे? एक, दो, तीन तो दो बटे तीन इंटू सौ। तो ये इस तरीके से हम क्या निकालते हैं? फ्रीक्वेंसी। अब ये राउंकेर ने पौधों को बारंबारता के आधार पर पाँच भागों में बांटा। उन्होंने कहा जिन पौधों की फ्रीक्वेंसी एक से बीस परसेंट तक आती है वो ए कैटेगरी में होती हैं, क्लास ए में, ट्वेंटी वन से फोर्टी परसेंट वाले बी में, फोर्टी वन से सिक्सटी वाले सी में, सिक्सटी वन से एट्टी वाले डी में और एट्टी वन से हंड्रेड वाले ई में। अब इन्होंने राउंकेर ने क्या किया कि इनको बहुत सारे लगभग आठ हज़ार क्वाड्रेट्स की स्टडी करके वो एक नतीजे पे पहुँचे। उन्होंने कहा हमेशा ए क्लास की फ्रीक्वेंसी है वो बी से ज़्यादा होगी, बी की सी से ज़्यादा होगी और सी और डी वालों की बराबर भी हो सकती है, सी की डी से ज़्यादा हो सकती है, सी की डी से कम भी हो सकती है, बराबर भी हो सकती है, लेकिन ई की डी से हमेशा ज़्यादा होगी। तो ये पहला क्वांटिटेटिव कैरेक्टर फ्रीक्वेंसी हुआ। दूसरा है घनत्व डेंसिटी। तो किसी स्थान में इकाई क्षेत्रफल में उपस्थित पौधों की संख्या, क्या बोला इसने, इकाई क्षेत्रफल नाम लिया है। किसी भी स्थान में इकाई क्षेत्रफल में उपस्थित पौधों की कुल संख्या वहाँ का घनत्व दर्शाती है और पौधों के घनत्व का प्रभाव उनके आपसी प्रतियोगिता का द्योतक है। यदि पौधे पास पास हैं तो उनमें प्रतियोगिता ज़्यादा है। अधिक प्रजनन शक्ति वाले पौधों का घनत्व अनुकूल वातावरण में अधिक होता है। घनत्व निकालने के लिए हम ऐसे ही क्वाड्रेट्स का यूज करेंगे, तो उसमें सभी क्वाड्रेट उस स्पीसीज के पौधों की कुल संख्या, यहाँ हम सिर्फ क्वाड्रेट देखे थे कि फ्रीक्वेंसी में कि कौन कौन से क्वाड्रेट्स में स्पीसीज पाई गई, उन क्वाड्रेट्स की संख्या लिखी। जबकि घनत्व निकालते हैं तो उन क्वाड्रेट्स में कितने पौधे मिले टोटल उस जाति के, वो काउंट करेंगे बटे कुल क्वाड्रेट। जैसे मान लिया हमने कहा कि इस क्वाड्रेट में तीन प्लांट मिले, इसमें दो मिले, इसमें एक भी नहीं मिला, तो हम क्या काउंट करेंगे, तीन दो पा-, तीन दो पाँच, तो पाँच बटे टोटल कितने क्वाड्रेट थे, एक दो तीन, तो तीन। तो ये हो गया घनत्व।
तीसरा हम देखेंगे आवरण क्षेत्र कवर। तो आवरण क्षेत्र ये दर्शाता है कि उसने भूमि का कितना भाग केवल तने से और कितना है वो पर्णील आवरण से घेर रखा है। तो केवल तने द्वारा घेरे क्षेत्र को उसका आधार आवरण क्षेत्र तथा पर्णिल आवरण द्वारा ढके क्षेत्र को पर्णिल आवरण क्षेत्र कहते हैं। आधार और पर्णिल आवरण क्षेत्र का आंकलन तने की परिधि तथा दोपहर को पौधे द्वारा की गई छाया की परिधि को नाप के किया जाता है। अब चौथा है इसकी अबंडेंस, प्रचुरता, सघनता भी निकाल सकते हैं। तो किसी स्थान विशेष पर किसी जाति के पौधों का समूहन उसकी प्रचुरता। देखो घनत्व में कहा था इसने इकाई क्षेत्र बोल रहा था, जबकि अबंडेंस में कह रहा है कि किसी विशेष क्षेत्र पर किसी जाति के पौधों का समूहन एग्रीगेशन होता है, उसे हम प्रचुरता या अबंडेंस कहते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है सभी क्वाड्रेटों में उस स्पीशीज के पौधों की संख्या, जैसे हमने डेंसिटी में देखी, डिवाइडेड उन क्वाड्रेटों की संख्या जिनमें स्पीसीज पाई गई। जबकि घनत्व में हमने टोटल क्वाड्रेट देखे थे, ऐसे नहीं देखा कि किसमें स्पीसीज थी किसमें नहीं। इसमें पहले कुल संख्या, पौधों की संख्या डिवाइडेड बाई वो क्वाड्रेट्स, उन क्वाड्रेट्स की संख्या जिनमें स्पीसीज पाई गई। तो इस प्रकार हम किसी भी स्थान पर पाए जाने वाली वनस्पति का अध्ययन कर सकते हैं। अब ये किसी भी पादप समुदाय का अध्ययन करने के लिए वहाँ के पादप समूह को नापना, उनका गिनना, ये सब प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। इसलिए हम इनका अध्ययन करने के लिए सैम्पलिंग प्रोसीजर यूज करते हैं। तो ये सैम्पलिंग विधियाँ हैं वो दो टाइप की होती हैं। एक है क्वाड्रेट विधि जो अभी हमने देखी, दूसरी होती है ट्रांजेक्ट विधि। तो क्वाड्रेट विधि जो होती है उसमें हम क्या करते हैं, समान भुजा वाले वर्ग क्षेत्र को क्वाड्रेट कहते हैं। इनका आकार पादप समुदाय के प्रकार और संगठन पर निर्भर करता है। तो इसमें हम जैसे एक धागा लेंगे और उस धागे की सहायता से उस धागे को ऐसे बिछा देते हैं। फिर मान लिया ये एक सेंटीमीटर का है इतनी दूर, ये भी एक सेंटीमीटर, तो ये ऐसे करके हम देखेंगे कि इस एरिया में उस जाति के कितने प्लांट्स हैं। तो मान लिया यहाँ पे कितने प्लांट्स आए हैं, पाँच। मान लिया यहाँ दो आए हैं, दो। फिर हमने एक सेंटीमीटर और बढ़ाया इधर और इधर भी एक सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर। इसमें देखा, इसमें आए तीन। फिर हम ऊपर गए, इसको वापस बढ़ाया और इधर भी बढ़ाया। इधर कितने लिए, तीन सेंटीमीटर, इधर भी तीन सेंटीमीटर।
तो अब हमें कितने मिले? पाँच प्लांट मिले। ऐसे फिर से हम एक और चार सेंटीमीटर करेंगे, एक सेंटीमीटर और बढ़ा के इधर भी हम एक सेंटीमीटर लंबवत भी एक सेंटीमीटर बढ़ा के लेंगे तो उसमें भी पाँच। अब यहाँ पे इन पौधों की संख्या क्या हो गई? कांस्टेंट हो गई। यहाँ भी पाँच ही मिले, इस क्वाड्रेट में भी, इस क्वाड्रेट में भी कितने मिले? पाँच ही मिले। तो हम अब ये जो ये वाला क्वाड्रेट है इसको हम सैम्पलिंग के लिए काम में ले लेंगे। इस तरह से हम क्वाड्रेट विधि का यूज करते हैं। दूसरा है ट्रांजेक्ट विधि। ट्रांजेक्ट विधि में हम क्या करते हैं कि एक सिरे से दूसरे सिरे तक एक सीधी डोरी डाल देते हैं ऐसे करके। इस डोरी पे जितने भी पौधों की स्पीसीज आती है, आवर्ती और कुल, तो जितने भी स्पीसीज आती हैं उनके हिसाब से हम आवर्ती देख लेते हैं। जैसे इस पे देख लें हम तीन पौधे आ गए, फिर थोड़ी दूर बाद में ऐसे एक धागा और बिछा दिया इसके समानांतर, फिर ऐसे ऐसे दस पंद्रह धागे हमने समानांतर बिछा दिए और फिर इन पे कितने प्लांट्स आ रहे हैं उसके आधार पे हम उनकी फ्रीक्वेंसी वगैरह निकाल लें। तो इसे कहते हैं ट्रांजेक्ट विधि। Thank you.